दोस्तों, frozen shoulder की अगर प्रॉब्लम हो जाए, कंधे में दर्द अगर आ जाए, रात को लेटना सोना कंधे की दर्द की वजह से मुश्किल हो जाए, तो acupressure आपकी मदद कर सकता है। कौन से वो बिंदु हैं जिनके माध्यम से आप इसे ठीक कर सकते हो, आज की इस वीडियो में जानेंगे। दोस्तों, इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि उसमें जो भी मैं पॉइंट आपको बता रहा हूं उसका बिल्कुल क्लोजअप चार्ट आपको साथ में मिलेगा। कैसे उपचार करना है मैं अब आपको सिखाने वाला हूं। पॉइंट को क्लोजअप देखने के लिए इस वीडियो के अंत में उसके चार्ट की पिक्चर आपको मिलेगी। अब देखें, अगर किसी को लेफ्ट shoulder में पेन है या लेफ्ट shoulder फ्रोजन हो गया तो उसे लेफ्ट रिंग फिंगर पर इलाज करना है। क्या करना है मैं अभी बताने जा रहा हूं। इसी तरह अगर किसी को राइट shoulder में पेन है या राइट shoulder फ्रोजन हो गया है तो उसे राइट हैंड की रिंग फिंगर पर इलाज करना है। यानी जो इलाज मैं अभी आपको लेफ्ट हैंड में बताने जा रहा हूं वो लेफ्ट shoulder के लिए हो गया, और वही इलाज अगर किसी को राइट shoulder में पेन है या राइट shoulder फ्रोजन हो गया है तो उसे राइट पर उसे करना पड़ेगा। सबसे पहला उपचार है acupressure की रिंग है। इसे तो सारी फिंगर्स में करना चाहिए। अगर प्रॉब्लम राइट में है या लेफ्ट में है तो भी आपको दोनों हाथों की सारी फिंगर्स पर इस acupressure रिंग का यूज एक एक मिनट के लिए करना चाहिए, क्योंकि यह ब्लड के सर्कुलेशन को अच्छा करती है। इसके बाद अब shoulder pain और frozen shoulder की तकलीफ को मिटाने के जो बिंदु हैं मैं उन्हें आपको यहाँ पे मार्क करके दिखाऊंगा। उसके बाद कैसे इलाज देना है वो भी सिखाऊंगा। तो सबसे पहले पॉइंट की लोकेशन मैं यहाँ मार्क कर रहा हूँ और फिर मैं आपको भी दिखाता हूँ। ये इसमें 3 पॉइंट आएंगे फ्रंट साइड पर, उन तीनों पॉइंट की लोकेशन को आप ध्यान से देखें। ये 3 पॉइंट आप देख रहे होंगे बिल्कुल क्लियर। इन तीनों पॉइंट की लोकेशन देख लीजिए, कहाँ कौन सा मैग्नेट लगेगा अभी मैं सिखाऊंगा। और 2 पॉइंट बैक साइड पे लगेंगे, उनकी लोकेशन को भी बिल्कुल ध्यान से देख लीजिए। ये देखिए, ये आप 2 पॉइंट बैक साइड पे देख रहे हैं। अब इन पर मैग्नेट कैसे लगने हैं वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये जो पांचों पॉइंट हैं, acupressure की जिम्मी से या acupressure की मशीन से आप इन पे 30 सेकेंड तक आप press and release, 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 press and release. इसी तरह बैक साइड पे press release, press release, press release, press and release, press and release, इस तरह से प्रेशर देंगे। इसके बाद यहाँ पे मैग्नेट कौन से लगने हैं। बेसिकली जब भी आप ये समझ जाओ कि frozen shoulder हो रहा है या shoulder में पेन हो रही है, तो कुछ तो वहां अटक रहा, कुछ तो वहां स्टेगनेशन है, कुछ तो वहां टॉक्सिन्स हैं। तो हमें वहां टॉक्सिन्स को सिडेट करना है।
और वहां एनर्जी के सर्कुलेशन को बढ़ाना है। तो यहां पर हम मैग्नेट की जो पोलैरिटी है north pole and south pole उसको यूज करते हैं। टॉक्सिन्स को बाहर निकालने वाले पॉइंट्स को सिडेट करेंगे और वहां नरिशमेंट को बढ़ाने वाले पॉइंट्स को टोन करेंगे। अब देखें इसके अंदर मैं एक एक करके आपको सारे पॉइंट की लोकेशन भी दिखाऊंगा, कहाँ वाइट मैग्नेट लगेगा, कहाँ येलो, वो भी आपको सिखाऊंगा। तो सबसे पहला पॉइंट यहाँ लगेगा येलो। ये जो सबसे नीचे वाला पॉइंट यहाँ आप देख रहे हैं, इस पे येलो मैग्नेट विजिबल लगेगा और ये मैंने लगा दिया येलो मैग्नेट विजिबल। इसके बाद जो इससे थोड़ा ऊपर ये कॉर्नर वाला पॉइंट है, इस पे लगेगा व्हाइट मैग्नेट विजिबल। अब ये देखिए मैंने इस पर लगा दिया व्हाइट मैग्नेट विजिबल। इससे ऊपर ये जो पॉइंट है इस पे भी लगेगा येलो मैग्नेट विजिबल। तो नीचे येलो, बीच में व्हाइट, ऊपर वाले पर फिर येलो। तो ये आप देखेंगे कि ये ऊपर येलो मैग्नेट विजिबल लग गया। अब बैक साइड पर आएंगे तो बैक साइड में अगेन नीचे वाले पर लगेगा येलो विजिबल और ऊपर वाले पर लगेगा व्हाइट विजिबल। तो दोबारा से देखते हैं येलो विजिबल और व्हाइट विजिबल। तो ये देखें बैक साइड में ये येलो में विजिबल दिख रहा है आपको। यह आयुर्वेदिक acupressure के पॉइंट है जिसमें 2 4 5 सेडेट किया गया है और 3 7 टोन किया गया है जीरो स्पाइरल पे, जहां से एनर्जी शुरू होती है shoulder. तो देखिए ऊपर वाले पे व्हाइट, नीचे वाले पे येलो बैक साइड में। फ्रंट साइड में आएंगे तो सबसे नीचे येलो, उसके ऊपर व्हाइट और उसके ऊपर येलो। तो इस तरह से 5 मैग्नेट अगर लेफ्ट shoulder में पेन है या लेफ्ट shoulder फ्रोजन हो गया है, हाथ पूरा ऊपर नहीं जाता, रात को सोते हैं तो स्टिफ हो जाता है, पेन करता है, उठ के बैठना पड़ जाता है, इतना असहनीय दर्द होता है, तो भी ये पॉइंट लगाएंगे। अगर राइट साइड में यही तकलीफ है तो राइट रिंग फिंगर पर लगाएंगे। जिन लोगों को डायबिटीज है उसमें सिर्फ इतना इलाज करने से काम नहीं चलेगा, उन्हें ब्लू बॉल देंगे आप। खाना खाने से 20 मिनट पहले 2 मिनट के लिए उन्हें हाथों की हथेली में ब्लू बॉल का यूज भी करना पड़ेगा, जिससे उनके पेनक्रियाज स्टिमुलेट हो, इंसुलिन का सिक्रीशन बढ़े और उनका शुगर लेवल भी कंट्रोल में आए। तो ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर से पहले इस ब्लू बॉल का यूज डायबिटिक पेशेंट को कराना पड़ेगा। जो नॉन डायबिटिक पेशेंट है उनमें सिर्फ जो मैंने पहले acupressure की रिंग बताई सारी फिंगर में करने के लिए और ये जो मैग्नेट बताए, इतना लगाने से ही काम चल जाएगा। तो दोस्तों जो भी आप हमारी वीडियोस देखते हैं उसका रिजल्ट ओवरऑल कैसा है वो जरूर कमेंट बॉक्स में शेयर करा करिए।
व्हाट्सएप पे तो आप हमें शेयर करते ही हैं, साथ ही साथ में अगली वीडियो का टॉपिक भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बताया करें कि किस विषय पर चाहते हैं आप अगली वीडियो। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए ताकि वो भी acupressure के इस महाज्ञान का उपयोग करके अपनी डिफरेंट प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकें। मैं Jagmohan Sachdeva इतनी जानकारी के साथ आप सबसे विदा लेता हूं। नमस्कार।